असलाव अलेकुम दोस्तों, आज हमारा टापिक है, फस्ट यर के सर्कुलेशन चेप्टर से हीमन हर्ट, इसमें इंशालला दो लेक्चर दोंगे फस्ट यर के स्टूडेंस के लिए, और फिर इटा पॉइंट अफिल से जो हम पॉइंट डिसकस करेंगे, वो फिर इंशालला की जो में पॉइंग आरकन है, वो हमारे पास हर्ट होता है, एन ह्यूमन हर्ट इस फोर चेमबर, इसके चेमबर को भी फिर लेटर रांडिसकस करेंगे, वो डियूमन हर्ट जो है, वो फोर चेमबर है, यनि इसमें अगर आप देखने डियाग्राम में, तो एक राइट आरि की क्वर्ड हर्ट के हम सपद्धिकेशन डिफेंट साइड से कर सकते हैं पहले हम सब्सक्राइब और रइट्साइड फ्रॉर बस्ता ह demiụत square т say अगर हम यह डायग्राम में देख लें तो ब्लैक कलर जो को नजर आ है यह रइट ड्साइड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं right side mean right circle and right ventricle और left side of the heart का मतलब left circle और left ventricle है यानी हमने heart को vertically dissect किया into right side and left side फिर अगर हम आते हैं right side में हम क्या मतलब लेते हैं right side से हम मतलब लेते हैं right circle and right ventricle right circle and attrium एक ही term है अगर बुक में air circle लिख है या एट्रिम लिख है तो इसके एक ही मतलब है इसे तरह लिफ्ट आरिकल और लिफ्ट वेंट्रिकल कलेक्टिवली फॉर्म दी राइट साइड आफ दी हर्ड जो हम निकला शिपाई किया हर्ड को वर्टिकली अभी क्वेस्टिन यह है कि इनके फंक्शन्स गया है तो राइट आरिकल जो हमारे पास है इट रिसीव्ट डी अक्सिजनेटिट बलड फ्राम होल बॉड़ी हमारी जितनी भी बॉड़ी है वहां पे जब अक्सीजन हम पहुंचाते है और वहां से डी अक्सिजनेटिट बलड को कलेक्ट करते है तो ये सारा ब्लड राइट आरिकल में तुरू वैना के वा आता है तुरू दी सुपीरियर एन इनफीरियर वैना के वा हमारे पास दो वैना के वाज है जो पूरी बाड़ी से बलड को कलेक्ट करके यहां तक पहुंचा दे दे है अब राइट आरिकल से ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगा राइट वेंट्रिकल क्या करेगा राइट वेंट्रिकल रिसीव री अक्सिजनेटिट ब्लड फ्रां राइट आरिकल एंड सेंड टु दे लंग पल्मूनरी आर्टरी के तरू pulmonary artery के तुरू यह जो right ventricle है यह blood को send कर देगा और वहाँ पे इसकी oxygenation हो जाएगी oxygenation के बाद blood वापस आएगा to the lift auricle lift auricle क्या करेगा? receives oxygenated blood from both lungs and sends to lift ventricle auricle का काम यह है कि वो blood को receive करेगा और ventricle को send करेगा lift ventricle receives oxygenated blood from lift auricle and sends to the whole body tissues cells through aorta याद रखें यहाँ पे हमारे पास aorta जो है वो main character है जो कि blood receive करेगा यह आगे topic में explain भी हो है और यह पूरी body को oxygenated blood provide करेगा अब अगर हम इन points को यहां discuss करें तो इसका मतलब यह कि पूरी body से जो blood आ रहे है oxygenated वो right auricle में de-oxygenated blood right ventricle में de-oxygenated blood के lungs में oxygenate होके lift auricle में oxygenated blood left ventricle में through aorta पूरी body को body से फिर de-oxygenated form में right auricle को इस तरह यह circulate करता है अभी circulation को हम discuss भी करेंगे यहाँ पे हम यह जीज़ क्लिर हो गई है के right side of the heart जो है वो concern है just for de-oxygenated blood जहां पे c-o2 लिख है इसका मतलब है के de-oxygenated blood और left side of the heart जो है वो responsible है for oxygenated blood इसका मतलब है की right side of the heart जो है वो receive कर रहा है de-oxygenated blood right ventricle send कर रहा है de-oxygenated blood left auricle receive कर रहा है oxygenated blood left ventricle send कर रहा है oxygenated blood that's why हम यहाँ पे explain करते हैं के right side of the heart is specialized for de-oxygenated blood and left side of the heart is specialized for oxygenated blood अब हम heart को dissect करते हैं horizontally vertically तो हमने उसको lift right में divide किया है horizontally हम heart को upper heart और lower heart में classify करते हैं upper heart से मतलब है आरिकल जिसमें right auricle और lift auricle है और lower heart से मतलब ventricle हैं जिसमें right ventricle और lift ventricle है diagram में आप देख रहे हैं कि यह जो green color यह represent कर रहे अपर हर्ट हो जिसमें upper heart में right auricle और lift auricles है और right ventricle और lift auricle और lower heart में आते हैं बोठ वेंट्रिकल वाउर बोउर conteúdo बोथ आरिकल अपर हई Executive Therefore Is Never आरिकल रिसीव करेगा वेट अप्रेंट्रिसिप्यूट करेगा अरिकल रीख और अपर हई आरिकल्स और एत्रियम रिसीब ब्लोड यह सपेस्चिलाज़ेशन करने कि इनका काम apo Chi करना है from the body Wendrickle distribute the blood जो Wendrickle हैं वो in distribution कर देंढने अब यहां पे इस होते हैं कि किस तरह चेंबर्स बने रहे हैं तो चेंबर्ड बने आटोमेटिकली इनके बीच में कोई सब्टा होगा इनके बीच में कोई partition होगी और partition ने उसको पार्टिशन हैं और और वेंटरेखल के बीच में अलग पार्टिशन है। मतलब यह हमारे फासे थ्री टाइप साफ सेम्टा विश्म में इस में पहला सिप्टम हैgyो राइट आडंकल कू लिफट ऐरेकल सैस सिपयले निदों के आरेकल्स को एक दूसरे से अलग कर रही है और उसको पाटिशन कर रही है सब्लिर दोनों वेंत्रीकल्स के बीच में वी एक सेप्टम है और इस सेप्टम को हम अपने याद रखने है inter-auriclo-ventricular septum inter-auriclo-ventricular septum it means the septum which is in between the auricles and ventricles अब यहां पर आपको पते है कि blood ने right auricle से right ventricle में जाना है तो यहां पर एक wall होना चाहिए lift auricle से lift ventricle में भी blood जाना चाहिए तो यहां पर भी एक wall होना चाहिए right article से right ventricle के लिए जो वाल है जिसमें blood flow करता है that is called tri-cuspid wall lift article से जो lift ventricle के तरफ जा रहा है इसको bicuspid wall कहते है tri-cuspid इसलिए कहते है क्योंकि आप diagram में देख रहे हैं इसके three loops हमने बनाए है और यहां पे आप देख लिए तो इसके two loops है that's why it is called bicuspid तो आप याद रहे हैं इनकी जो अपने नाम है वो right auriculoventricular aperture है lift auriculoventricular aperture लेकिन शाट फाम में under basis of loops हमने इसको dricuspid और bicuspid से indicate किया है अब देख लिए पूरी membrane का नाम है inter auriculoventricular septum जिसमें right side पे tricuspid wall में और lift side पे bicuspid wall में यह हमारे पास पूरा heart है और उसके chambers और septum अभी दोस्तों हम आगे move करते हैं और हमें पता है कि हम human heart को double circuit circulation कहते हैं यानि human heart को हम double circuit heart कहते हैं अब double circuit heart का मतलब क्या है यह circulation ज़रा समझते हैं शुरू करते हैं हम right auricul से हैं पहले भी हम discuss किया कि पूरी body से de oxygenated blood collect होकर आता है किसमें right auricul में अब right auricul में जो blood आ रहा है यह वो blood है जो के de oxygenated है आप देखने उपर हम नहीं है right auricul से right ventricle में through tricuspid wall फिर pulmonary artery के तुरू वही de oxygenated blood जा रहे लंग्स में ब्लू कलर रिप्रेजेंट डी oxygenated blood lungs में जाके oxygen ले ले लेता है blood और carbon dioxide को रिलीज कर लेता है gas exchange हो जाद है अब blood में carbon dioxide की जाका oxygen आगी है तिसलिए हम उसको rate represent कर रहे हैं अब लंग्स से blood वापस आ रहे है एरो आपको बता रही है आपको arrow guide कर रही है कि oxygenated blood अब लंग्स से move कर रहे है into lift auricle lift auricle ने receive किया oxygenated blood फिर वह send करेगा through bicuspid valve to lift ventricle lift ventricle से aorta की तुरू जाएगा aorta split होगा into arteries, artery splits होंगे into arterioles, arterioles split होंगे into capillaries और इन सब के अंदर flow कर रहे है oxygenated blood अब जब यह capillaries enter होंगे into tissues cells of the body तो वहाँ पे exchange of gases हो जाएगा oxygen blood से body को मिल जाएगा और carbon dioxide tissues से और cell से blood में आ जाएगा अब जब tissue से वापस blood collect होगा तो अब वह oxygenated नहीं है अभी वह फिर oxygenated blood है आप देख रहे हैं arrows आपको guide कर रही है कि oxygenated blood इस तरह move करके आ रहा है towards the right towards the right आ रही कर जहां से हमने start लिया था अभी तो बारह यहां पर आते हैं कि tissue से जो blood के आपलरी से वापस आगे जाएगा तो वेन्यूर्स बनेंगे वेन्यूर्स युनाइट होके आगे जाके वेंस बनेंगे वेंस आगे जाके वेना के वा बनाएंगे superior and inferior और posterior और वो दोनों वेना के वा मूव करेंगे और ब्लड को पहुंचाएंगे right auricle it means right auricle में de-oxygenated blood आ जाएगा डी-oxygenated blood जाएगा ventricle में de-oxygenated blood जाएगा lungs में oxygenate हो जाएगा oxygenated blood आएगा auricle में oxygenated blood left ventricle में aorta की तुरू पूरी body में अब ये हमारे पास double circulation है क्योंकि heart at a time de-oxygenated भी receive कर रहे oxygenated blood भी receive कर रहे है heart at a time de-oxygenated भी distribute कर रहे oxygenated भी distribute कर रहे that's why human heart is called double circuit heart क्योंकि इसमें double circulation at a time चल रही है ये हमने explanation नीचे भी लिखे है क्या हमारे पास double circulation का मतलब क्या है double circulation का मतलब है systemic circulation or pulmonary circulation systemic circulation क्या है oxygenated blood from heart to body and carbon dioxide in de-oxygenated blood from body to heart मतलब हम यहां से ले लें के heart से जो oxygenated blood जा रहे body को और body से de-oxygenated भापस आ रहे हैं ये systemic circulation है in between heart and body अभी pulmonary circulation क्या है pulmonary circulation mean de-oxygenated blood जो move कर रहे from heart to lungs and oxygenated blood from lungs to heart यह circulation जो हम यहां पर diagram में देख ले दें आप देख लेके diagram में carbon dioxide in de-oxygenated blood heart receive कर रहे lungs को send कर रहे वहां से oxygenated blood को फिर receive कर रहे heart it means के a circulation heart or lungs के बीच में और a circulation heart or body के बीच में this is called double circulation and that's why human heart is called double circuit heart इसके साथ साथ हम एक छोटा से topic pulse डिसकस करते है pulse full heart beat को कहते है and heart beat has two main phases एक systole है और एक diastole systole mean contraction of heart आप जानते हैं diastole mean relaxation of heart मतलब जब heart contract करता है तो उसको हम systole कहते है और जब heart relax करता है तो उसको हम diastole कहते है total heart beat के लिए जो time required है वो 0.8 second है जिसमें 0.4 systole के लिए और 0.4 diastole के लिए लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपने एक point याद रखना है स्कूस के लिए कि सिस्टोल जो है वो two phases में होता है उसमें auricle contraction अलग होता है और ventricular contraction अलग होता है auricular contraction 0.1 second के लिए होता है ventricular contraction 0.3 second के लिए तो दोनों मिलकर बनाते हैं 0.4 second और diastole एक ही phase में होता है और वो 0.4 second में है इट मीन्स के जो heart beat है यह three phases में हो गया auricular systole ventricular systole and diastole डाइग्राम से इस चीज़ को represent कर ले दें आप फर्स कर लें के चारो के चारो चेंबर एक साथ contract हो जाए तो क्या auricular से blood का flow ventricular में possible होगा impossible है नहीं right auricular का blood right ventricular में move कर सकेगा नहीं lift auricular का blood left ventricular में move कर सकेगा इसका मतलब है कि पहले auricular contract होने चाहिए for 0.1 second फिर ventricular contract होने चाहिए for 0.3 second तब blood auricular से ventricle में जाएगा और ventricle से oxygenated blood यह ओरता में move कर जाएगा और deactivated pulmonary artery में चाहिए यहाँ पे इसलिए auricular के पहले contract होना जरूरी है अब मेरे हातों के तरफ देख लें यह जो auricular ventricle के contraction यह इस तरह है auricular contraction ventricular contraction relaxation it means auricular systole, ventricular systole, diastole अगर दोनों चेमबर एक साथ contract होगे how blood of auricle will move into ventricle यह possible नहीं है तो पहले auricle contract होगा और फिर ventricle contract होगा इसलिए हम इसकी further phases बना देए है hopes हो कि इस वीडियो में इंशाल्ला आपको कोई issue नहीं होगा इस पे मजीद बात भी करेंगे इस पे एक और lecture है जिसमें similarities है कुछ differences है blood pressure, blood speed में students differentiate नहीं कर सकते है blood pressure, hypertension में students differentiate नहीं कर सकते है atherosclerosis, arterosclerosis में students differentiate नहीं कर सकते है तो यह कुछ चीज़ इंशाल्ला नेक्स वीडियो में डिसकस करेंगे और फिर eta point of you से इसमें से mcqs में डिसकस करेंगे तीसरी वीडियो में तो देखते रहे है हमारा चैनल हमारा साथ रहे है इंशाल्ला आप पाज़ेस कसा इस वीडियो को देखेंगे तो कोई इशु नहीं होगा thank you so much